हेलो फ्रेंड्स, channel पे आप सबका फिर से स्वागत है। दोस्तों thanks for subscribing my channel, thanks for your love and support. दोस्तों आज मैं वीडियो लेके आया हूँ जिसके अंदर मैं आपको बताऊंगा कि जो I N A D department है इसके अंदर में जो बहुत सारे अलग अलग डिपार्टमेंट्स हैं उसमें promotional aspects क्या रहते हैं। अपन कोई भी जॉब ज्वाइन करते हैं तो उसमें अपने promotional aspects अपने को जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि एक जॉब से दूसरी जॉब को अपन कंपेयर कर सकते हैं कि भैया प्रमोशंस किस में ज़्यादा हैं, तो एक फैक्टर रहता है डिसाइड करने के लिए कि भैया अपने को पोस्ट चाहिए कि नहीं चाहिए। तो इसमें आपको Auditor से लेके ऊपर ए जी डी ए जी तक किस तरह के प्रमोशंस रहते हैं, क्या क्या स्ट्रेटेजी रहती है, वो पूरा इसमें डिस्कस किया जाएगा। प्लस इसके अलावा Auditor को अलग से बेनिफिट्स क्या हैं promotion के अलावा, जो financial benefit मिलता है, प्लस डब्ल्यू को क्या मिलता है, डब्ल्यू से ऊपर में क्या क्या financial benefits मिलते हैं, वो इस पूरे वीडियो में आपको मैं बताऊंगा। तो दोस्तों वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा ताकि आपका एक भी पॉइंट मिस ना हो, और अगर वीडियो पसंद आए तो like, share और Subscribe जरूर कर दीजिए। तो दोस्तों सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं Auditor की पोस्ट से। जब अपन ज्वाइन करते हैं, ऐसे अगर आपने डायरेक्ट डब्ल्यू ज्वाइन कर लिया या एज ए Auditor ज्वाइन किया है, तो दोनों promotional aspects मैं आपको अलग अलग बताता हूँ। अगर आपने एज ए Auditor ज्वाइन किया है तो आपको इसके बाद में जो, जो नेक्स्ट पोस्ट मिलती है वो सीनियर Auditor की रहती है। पहले तीन साल ही लगते थे आपको सीनियर Auditor बनने में, लेकिन अभी जब से असिस्टेंट सुपरवाइजर की पोस्ट आई है तो उसके बाद में इसमें थोड़ा टाइम लगना, मतलब ज़्यादा टाइम लगना चालू हो गया है। इसमें एटलीस्ट आप ये मान के चलिए आपको सिक्स ईयर्स अभी लग जाते हैं। उसके बाद में जो सीनियर Auditor को अगर आपको सात से आठ साल हो गए हैं तो आपको असिस्टेंट सुपरवाइजर की पोस्ट मिल जाती है नॉर्मली, लेकिन उसके ऊपर में जो promotion है सुपरवाइजर पोस्ट का वो थोड़ा सा मिलना आपको मुश्किल हो जाता है, क्योंकि उसमें पोस्ट पे डिपेंड करेगा, दो से तीन पोस्टें या लगभग इतनी रहती हैं, इससे ज़्यादा पोस्ट नहीं रहती हैं। अगर आगे रिटायरमेंट्स होते हैं तो आपको पोस्ट मिल जाती है, नहीं तो आप असिस्टेंट सुपरवाइजर पे रिटायरमेंट मिल जाता है आपको। नॉर्मली वैसे सुपरवाइजर पोस्ट मिलने के चांस रहते हैं क्योंकि आगे वाले रिटायरमेंट आपके होते हैं। अगर साथ के आपके बैचमेट्स बहुत सारे हैं जिसमें कि आपको पोस्ट नहीं मिल रही है, अ, मतलब वो पर्टिकुलर पोस्ट आपके ऑफिस में नहीं मिल पा रही है क्योंकि बैचमेट ज़्यादा हैं, आप साथ में रिटायरमेंट हो रहे हैं तो मुश्किल है, वरना नॉर्मली लास्ट तक जा जाते आपको सुपरवाइजर की पोस्ट इसमें मिल जाती है। लेकिन नॉर्मली होता क्या है कि जो नए ऑडिटर्स आते हैं वो उनके पास में एक मौका रहता है कि भाई आप ऐसे दे के डब्ल्यू बन सकते हैं, और Auditor के पास में तो एकदम गोल्डन अपॉर्चुनिटी रहती है कि भाई अगर आपको ऐसा डिपार्टमेंट मिल गया, आपको होम जोन नहीं मिला है, आप कॉमर्शियल डिपार्टमेंट में जाना चाहते हैं क्योंकि कॉमर्शियल डिपार्टमेंट में आपको होम जोन मिल जाता है, तो आप अगर किसी और डिपार्टमेंट में आपको मिला है तो आप एस एस दे के, जो कॉमर्शियल का जो एस एस होता है वो दे के कॉमर्शियल डिपार्टमेंट में घुस सकते हैं और उसके बाद में अपने होम जोन में जा सकते हैं। मतलब, अ, I N A D के अंदर में एक ये बहुत ही अच्छा रास्ता है Auditor के लिए। अगर आपको होम जोन बाई चांस नहीं मिला है तो एस एस दे के कॉमर्शियल ऑडिट से आप कॉमर्शियल ऑडिट में जाइए और उसके बाद में आपको विद इन थ्री ईयर्स आपको होम जोन मिल जाता है।
उसमें मिलने का रीज़न यही है कि कॉमर्शियल डिपार्टमेंट की जो सीट्स रहती हैं वो हर डिपार्टमेंट के अंदर है, चाहे वो पीएनटी हो चाहे रेलवे हो कोई भी हो, उसमें कॉमर्शियल की सीट रहती है, प्लस कॉमर्शियल के जो ऑफिस है उसमें तो रहती रहती है। तो ये चांसेस रहते हैं कि आपको होम जोन उसमें नॉर्मली मिल जाता है और उसमें ट्रांसफ़र पॉलिसीज़ भी हैं, बाकी डिपार्टमेंट में नहीं है। तो Auditor के पास में एक अच्छी अपॉर्चुनिटी रहती है। दूसरा Auditor को अगर मान लो कि आप भाई दूसरे डब्ल्यू नहीं दे रहे हैं, आप Auditor की पोस्ट ही सिर्फ आपको Promotion चाहिए, ज़्यादा आपको ट्रांसफॉर्मेशन का पंगा नहीं चाहिए, आपको भैया आपका यूनिट मिल गया, आपको कहीं नहीं जाना है। नॉर्मली वैसे आपका ट्रांसफर अगर आप सेम डिपार्टमेंट में देते हैं तो नहीं होता है, डब्ल्यू में आपको उसी जगह रखा जाता है। लेकिन अगर आप Auditor पे रहते हैं तो आपको एक एक्स्ट्रा इंसेंटिव एग्जाम देने का मौका मिलता है, जैसे कि अगर आप उसे पास कर लेते हैं तो आपको एक एक्स्ट्रा इंक्रीमेंट मिलता है। मतलब इस तरह की जो चीज़ें हैं वो सिर्फ आईएनएडी डिपार्टमेंट में ही है और किसी डिपार्टमेंट में नहीं है। सीजीएल के थ्रू जो भी पोस्ट है, जितने भी पोस्ट है, चाहे इनकम टैक्स हो चाहे एक्साइज हो, उसमें किसी में भी इस तरह की फैसिलिटी नहीं है। ये Auditor लेवल पे सिर्फ एक इंसेंटिव है, लेकिन ये जब आप सीनियर Auditor बन जाते हैं तब आपको देने का मौका मिलता है, तो आपको एक एक्स्ट्रा इंसेंटिव उसमें मिल जाता है, मतलब एक एक्स्ट्रा इंक्रीमेंट आपको उसमें मिल जाता है। इसके बाद ऐसे ही डब्ल्यू पे कुछ एक्स्ट्रा बेनिफिट्स हैं जो कि मैं आपको आगे चल के बताऊंगा। तो ये प्रमोशंस की बात हो गई कि भैया अगर आप Auditor ज्वाइन करते हैं और डब्ल्यू का Promotion नहीं लेते हैं तो आपके प्रमोशंस की बात होगी। अब बात करते हैं अपन, अगर आपने एस क्लियर कर लिया, भले ही अपने डिपार्टमेंट किया है चाहे दूसरे डिपार्टमेंट किया, तो सब में प्रमोशंस का एस्पेक्ट जो इसमें है थोड़ा अलग अलग हो जाता है। आपने जब डबल ए ज्वाइन किया उसके बाद में अगर आप <clears throat> पीएनटी के अंदर में, मतलब एफएनसी के अंदर में, तो आपको एटलीस्ट सीनियर बनने में पंद्रह साल के आसपास लग जाते हैं, फोर्टीन टू फिफ्टीन ईयर्स इसमें लग जाते हैं। अगर आप सिविल में हैं, आपको सिविल मिल रखा है, तो ये डिपेंड करेगा कि भाई आप कौन से जोन में हैं। तो नॉर्मली किसी किसी जोन में आपको टेन ईयर्स में बन जाते हैं और किसी किसी जोन में आपको एटीन ईयर्स तक डबल से सीनियर बनने में लग जाता है। तो ये डिपेंड करता है। कई बार क्या होता है कि जिस जोन में फास्ट Promotion हो रहे होते हैं, कुछ सालों बाद में वहाँ धीरे हो जाते हैं क्योंकि वहाँ पे वैकेंसी फिल हो जाती है, दूसरी जगह फास्ट हो जाता है। तो ये रोटेशन चलता रहता है, कुछ फिक्स नहीं है। तो ऐसा सिविल में रहता है। और अगर आप रेलवे की बात करेंगे तो रेलवे के अंदर में भी सेम आपको 14 टू 15 ईयर्स आपको लग जाता है। कॉमर्शियल डिपार्टमेंट में पहले काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता था, लेकिन अभी जैसे कि जो भी प्रेजेंट सीनियर चल रहा है उसमें आपको टेन टू ट्वेल्व ईयर्स के अंदर में सीनियरों की पोस्ट इसमें मिल जाती है। अब बारी आती है कि भैया जब सीनियरों की पोस्ट सबको मिल जाती है तो इसके आगे आईएनएडी में थोड़ा सा स्टेगनेशन है, दूसरी पोस्ट मिलने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, मतलब नेक्स्ट फिफ्टीन ईयर्स आपको लगते हैं डिप्टी डायरेक्टर बनने के अंदर में। CAG के अंदर में एक जो डिफेंस की जो ऑडिट रहती है वो भी रहती है, उसके अंदर में काफ़ी अच्छे प्रमोशंस हैं कंपेरेटिवली। आपको उसमें आठ से दस साल के अंदर सीनियरों की पोस्ट मिल जाती है, प्लस आगे भी Promotion उसमें थोड़े से फास्ट रहते हैं। लेकिन बाकी जो सीनियरों के आने के बाद में नॉर्मली जो डिप्टी डायरेक्टर डायरेक्टर के जो पोस्ट है वो लगभग डिपार्टमेंट में उनको एक ही टाइम लगता है।
तो अभी जैसे आपको मैंने बता दिया कि भाई इस जो जितने भी डिपार्टमेंट है अलग अलग उसमें क्या क्या टाइम लगा सीनियर पे। अभी डिप्टी डायरेक्टर, डायरेक्टर जनरल के अंदर में लगभग वही बन पाएंगे जो कि उन्होंने जल्दी ज्वाइन किया हो, 25 से 30 साल के बीच में अगर ज्वाइन कर लिया हो तो उनके चांसेस रहते हैं कि वो डिप्टी डायरेक्टर या डायरेक्टर तक जाएँ। S C S T category वाले अगर हैं तो भाई उनके चांसेस अच्छे हैं, वो आगे तक बढ़ सकते हैं। उनको D G, A A G plus D A G तक भी जाने के चांसेस रहते हैं, वो भी अगर उन्होंने थोड़े कम एज में ज्वाइन किया होगा। अभी I N A D department में क्या चल रहा है कि एक चीफ ऑडिट ऑफिसर की एक पोस्ट क्रिएट की जा रही है ताकि भाई जो स्टेगनेशन यहाँ पे लग गया है उसको दूर किया जा सके। प्लस आगे भी कुछ प्रमोशंस की बातें चल रही हैं, तो हो सकता है भी फ्यूचर में आपको कुछ, कुछ अच्छे और प्रमोशंस जो एस्पेक्ट्स है वो देखने को मिले। इसके बाद में दोस्तों ये आपका promotional aspects आ गया। अभी जो एक financial बेनिफिट है जो मिलता है और डबल ए को, वो है कि भाई आप अपने लाइफ टाइम में चार एक्स्ट्रा इंक्रीमेंट ले सकते हैं। मतलब कि आप ये मान के चलिए कि आपको दो एक्स्ट्रा प्रमोशंस मिल गए financial बेनिफिट को अगर आप देखें तो। बाकी डिपार्टमेंट में ऐसा नहीं है, आप ये मान के चलिए कि आप डायरेक्टर की पोस्ट तक चले गए, मतलब वहाँ तक की सैलरी आप उठाने लग जाएंगे अगर आप ये चार एक्स्ट्रा इंक्रीमेंट क्लियर कर लेते हैं। तो बेनिफिट्स के हिसाब से अगर देखें तो Auditor को एक एक्स्ट्रा इंक्रीमेंट लाइफ टाइम में वो पढ़ के मतलब दे सकता है, जो भी उसको और इंक्रीमेंट तो रेगुलर जो इंक्रीमेंट है वो तो मिल ही रहे हैं, लेकिन एग्जाम क्लियर करने की वजह से आपको एक्स्ट्रा इंक्रीमेंट मिलता है। प्लस अगर आप डब्ल्यू बन जाते हैं तो आपको चार एक्स्ट्रा इंक्रीमेंट एग्जाम क्लियर करके मिल सकते हैं। और बिले में एग्जाम्स वगैरह खैर खैर आपको पढ़ना पड़ता है, इससे आपकी नॉलेज भी बढ़ती है। एस आर आई हो गया plus C P D one two three रहता है, तो इसमें क्या डिटेल में रहता है वो तो मैं आपको एक वीडियो अलग से वो मैं बना चुका हूँ, आप चैनल पर जाके देख सकते हैं। तो इसमें अगर आप एक तो है कि भाई आपको इंक्रीमेंट तो मिल ही रहे हैं, प्लस आप well qualified, well qualified in the sense है कि वेल जो भी आपका जो ऑडिटिंग प्रोसेस है उसके अंदर में ये चीज़ें बहुत काम आती हैं आपको, और वो आपके, आपको मतलब ये एग्ज़ाम जो है आपके वैल्यू एडिशंस करती हैं, तो डबल बेनिफिट इसमें आपको मिल जाता है। तो ये हो गए सारे promotion aspects. मैंने कोशिश की कि भी सारे पॉइंट्स इसमें क्लियर हो जाएं आपके, लगभग कवर करने की कोशिश की, कुछ बेनिफिट्स बताएं। तो अगर कुछ कवर ना हो, आपको लगता है कुछ डाउट है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा, और अगर वीडियो पसंद आए हो तो लाइक share सब्सक्राइब कर दीजिए। तो फिलहाल के दोस्तों जय हिंद।